सुप्रभात बच्चों, आज हम कक्षा तीन का पर्यावरण अध्ययन विषय का पाठ पंद्रह, मेरा घर और उनका घर का आगे का प्रकरण पालतू जानवर के बारे में पढ़ेंगे। पालतू जानवर किसे कहते हैं? हम इन जानवरों को क्यों पालते हैं और इन जानवरों की देखभाल कैसे करते हैं, इन सभी के ऊपर चर्चा करेंगे। तो चलिए करते हैं पाठ को शुरू। इससे पहले वाली वीडियो में हमने ये पढ़ा था कि सीता जो कि पलंग पर लेटी हुई थी और अचानक से उसकी नज़र एक छिपकली पर पड़ती है। फिर उसने अपने कान के पास मच्छर की भिन भिनाहट सुनी और उसके बाद उसने एक चिड़िया को देखा और वो ये सोचने लगी, क्या जीव जंतुओं के भी हमारी तरह घर होते हैं? तो हमने देखा कि हाँ, सभी जीव जंतुओं के घर होते हैं। जैसे कि कुछ जीव जंतु हैं जो हमारे घरों में ही रहते हैं और कुछ जीव जंतुओं को हम पालते हैं। तो इसके बाद देखिए कि कौन कौन से जीव जंतु हैं जिन्हें हम पालते हैं और हम इन्हें क्यों पालते हैं। तो सबसे पहले देखिए गाय, इन्हें हम दूध लेने के लिए पालते हैं। बैल बैल से खेतों में खेती की जाती है तो खेती करने के लिए इन्हें पालते हैं। हाथी सवारी करने के काम आता है। मुर्गी मुर्गी से हमें अंडे मिलते हैं। गधा ये सामान ढोने के लिए काम आता है और ऊँट ये सवारी के लिए, जो कि रेगिस्तान में काम आता है। रेगिस्तान में सवारी करने के लिए ऊँट काम आता है। इसके बाद है कि दूध के लिए हम कौन कौन से जानवरों को पालते हैं। तो दूध के लिए गाय, भैंस, बकरी आदि जानवरों को पालते हैं। इसके बाद है कि घर की रखवाली के लिए कौन सा जानवर पाला जाता है। तो घर की रखवाली के लिए कुत्ते को पालते हैं और जो घोड़ा है वो सवारी के लिए काम आता है। तो ये तो हमने देखे विभिन्न जीव जंतुओं के नाम और हम इन्हें क्यों पालते हैं। अब हम बात करेंगे कि पालतू जानवर किसे कहते हैं। तो जीव जंतु जिन्हें हम पालते हैं वे पालतू जानवर कहलाते हैं। ये हमें खुशी देते हैं और हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति भी करते हैं। इन्हें हमारे प्यार व देखभाल की आवश्यकता होती है। हम इन्हें पर्याप्त भोजन व साफ पानी देना चाहिए।
एवं समय समय पर पशु चिकित्सक को दिखाना चाहिए। चिकित्सक का अर्थ होता है डॉक्टर, यानी जो पशुओं का डॉक्टर होता है उन्हें दिखाना चाहिए। इसके बाद देखिए नीचे एक प्रश्न है कि लोग पालतू जानवरों की देखभाल के लिए कौन कौन से काम करते हैं? तो देखिए इसका उत्तर है कि लोग पालतू जानवरों की देखभाल के लिए उन्हें समय पर खाना खिलाना, उनकी सफाई करना, पानी पिलाना, शौच करवाना और ज़रूरत पड़ने पर समय समय पर पशु चिकित्सक से जांच करवाना आदि ऐसे काम करते हैं। इसके बाद फिर एक सारणी है कि पालतू जानवरों के नाम दिए हुए हैं आपको एक तरफ और उनकी देखभाल के लिए किए जाने वाले कार्य कि उनके लिए सुबह कौन सा कार्य होता है, दोपहर में कौन सा कार्य किया जाता है और शाम को कौन सा कार्य किया जाता है, जिससे इन पालतू जानवरों की देखभाल अच्छे से हो सके। तो सबसे पहले देखिए कि कुत्ता, उसके लिए उसे सुबह शौच करवाना, स्नान करवाना आदि कार्य किए जाते हैं। दोपहर में उन्हें भोजन देना और शाम को पानी देना। तो दूसरे नंबर पर है बिल्ली। बिल्ली के लिए भी बिल्कुल वही कार्य होते हैं जो कुत्ते के लिए किए जाते हैं, जैसे सुबह शौच करवाना और स्नान करवाना, दोपहर में भोजन देना और शाम को पानी देना। तीन नंबर पर घोड़ा। घोड़े के लिए भी सुबह शौच करवाना और स्नान करवाना, दोपहर में उन्हें घास देना और शाम को पानी देना। गाय, भैंस, बकरी आदि जानवरों के लिए भी सुबह, दोपहर और शाम को भी यही कार्य होते हैं कि सुबह शौच करवाना और स्नान करवाना और दोपहर में घास देना, शाम को पानी देना। तो इस तरह से ये आपको सारणी है वो पूरी करनी है। इसके बाद देखिए कि सीता ने घर के बाहर पेड़ पर देखा कि चिड़िया अपने घोंसले में आराम से बैठी थी। वह सोचने लगी कि हम अपनी ज़रूरतों के लिए घर बनाते हैं, उसी प्रकार जीव जंतु भी अपनी ज़रूरतों के अनुसार घर बनाते हैं। जैसे मधुमक्खी अपना छत्ता बनाती है, वैसे ही अन्य जीव जंतु भी अपने घर बनाते हैं। लेकिन कुछ जीव जंतु जैसे छिपकली, मक्खी, मच्छर आदि के स्थायी आवास नहीं होते हैं।
इसीलिए वो हमारे घरों में रहते हैं। तो हमें जीव जंतुओं की आवश्यकता अनुसार सहायता एवं रक्षा ज़रूर करनी चाहिए। तो इस तरह से देखो बच्चों, हमने इस पाठ में देखा कि हमारे घर में घर के सदस्यों के अलावा अन्य जीव जंतु भी रहते हैं, जैसे छिपकली, मक्खी, मच्छर, कॉकरोच आदि। और इसमें हमने देखा कि इनमें से कुछ जो जीव जंतु हैं वो पालतू होते हैं, जिन्हें हम पालते हैं, जैसे गाय, बकरी, भैंस, घोड़ा, बैल आदि, क्योंकि ये जो जीव जंतु हैं वो हमारी ज़रूरतों को पूरा करते हैं। इसके अलावा हमने देखा कि इन जीव जंतुओं में से कुछ जीव जंतु ऐसे भी होते हैं जो हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं, जैसे कॉकरोच, छिपकली, चूहा आदि। तो आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।